एक मुझीब डिस्टिक प्रेज़ेंट कॉंग्रेस डोड़ा देखे आज का यह हमारा सतय के रहे चल रहा है आलोवर इंडिया में पुरे हार हैटकॉर्टर पे चल रहा है आज का हमारा जो मुदाय मकसद वो है कि हाली में आपने आपने जो देखा राहूल गांदी जी को जो इन्होंने डिस्कॉलिफाइ किया मैमर पारिलमेंट से जबकि राहूल गांदी जी हिंदुस्तान के लोगों की आवाज उठाते थे पारिलमेंट में जबके उन्होंने हकी बात की लेकिन बड़ी बदकुसमति की बात है अफ्सूस की बात है कि जो भी सरकार का फैसला है वो total undemocratic है जो कोई भी fundamental right की बात ने कर सकता है आज जो उन्होंने फैसला किया आज ये फैसला जो है ये बेच्पन्यात फैसला है ये पोलिटिकल मॉटिवेटिड फैसला है एक एक्स मिनिस्टर जो सूरत का है बारतिय जंता पार्डी का उसने रिट पेडिशन फाइल की और उसी तरजे अमल पे उन्होंने आगे इसको चलाया और ये सारा प्री प्लैंड था क्योंकि हिंदुस्तान की बात जब करता था राहूल गांधी जी पार्लीमेंट में तो ये चीज मोदी सरकार को बरदाशने हुए ये बारतिय जंता पार्डी को बरदाशने हुए क्योंकि उन्हादी के हैं देखे सरनेम का जहां तुल इस वोड़ी सरकार जहां तक आपने बोला कि राहुल गांधी जी को फाइदा देने के लिए हमने सबसे पहले ये देखना है कि राहूल गांदी जी, वो किसको फाइदा दे रहे हैं, राहूल गांदी जी किसकी आवाज कर रहे हैं, किसकी आवाज उठा रहे हैं, वो हिंदुस्तान की आवाज हो रहे हैं, वो हिंदुस्तान की आवाज उठा रहे हैं, वो हिंदुस्तान इनके जो सरकार में लोग बैठें उनके साथ क्या तलूकात है इन्होंने जब सारा कैप्चर कर दिया, सारा बिसनस कैप्चर कर दिया आप हिंदुस्तान के एकॉनमी देखें, खतम हो चुकी है हम लोग तो डार्कनेस की तरफ ज düşün हैं, हम अंधेरी की तरफ ज susceptible हैं हमारी बेरुस्गारी हिंदुस्तान में हद से ज्यादा है, हमारी परिशने हद से ज्यादा है आपने देखा इन्होंने GST लगाया, इन्होंने डिमानिटरिजिशन किया इन्होंने जमीनदारों पे जो बलैक लाज लागू किये इन्होंने जितने भी इनके कानून है मुझे पताओ वो कानून कहां पे सही है कौन से कानून है अभी राहुल जी ने जो बारत या तरह चलाई कनिया कुमारी से कश्मीर तक उसकत पहले लोग कहा करते थे जब जमू कश्मीर में आएंगे खासकर कश्मीर में तो इतने लोग वहां वेलकम करेंगे लेकिन जब देखा गया हम तो सोच रहे थे हजारों में वहां तो लाकूं की तैदाद में लोगों ने वेलकम किया क्यों किया क्योंकि जमू कश्वीर के लोगों को भी तवाकार, एक्स्पक्टेशन बढ़ चुकी है राउल गान्दी जी से मुझे बताएं ये जो रिट्पेटिशन किसने फाइल की सूरत में चीफ जुडिशल मेजिस्टेर्ट में जहां पे रिट्पेटिशन फाइल की ये तो बीजीपे का सदेशय था, बीजीपे का एक्स्पिनिस्टर उसने वहाँ पे फाइल की बगएर किसी विट्नस के, उसके पास कोई विट्नस दे रहे थे और उसके बाद आगे जो इंपलिकेट किया वो तो पार्लिमेंट ने किया अभी बगएर किसी सुबूत के, बगएर किसी कोई ऐसी बात ने थी, एक छोटी सी चीज़, मैं इनुने छोटी बात कर दी और बड़ी बात बना दी, मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि हमारा जो सत्यागरह यहां चल रहा है, यह सत्यागरह सबसे पहले 1917 में मातमा गादी जी ने चलाया था, चंपरन सत्यागरह, वो जमिनदारों के हक बात की थी उनुने, और उन्होंने अंग्रेज़ों के खिला आ रही है, क्योंकि यह अंग्रेज़ों से कम नहीं है, इनकी डिक्टेटर्शिप अंग्रेज़ों से कम नहीं है, 1975 में अमर्जनसी लागू हुई, आइरेन लेडी इंदरा जी, जिनको जेल में डाला गया, और उस वकद कहा गया कि कांगर्स खत्म है, लेकिन हिंदुस्तान के लोगों की हमदर्दे इतनी, इंदरा जी के साथ जुड़ गई, कि फूल में जेटी में हिंदुस्तान में कांगर्स आई, और ये इशारा उदरी की तरफ है, आप यकीन करों के, इंटरनेशनल कॉमिनिटी जो है, इस वकद राहूल गांदी जी की बात कर रही, इस वकद चिनदापार बुंदा गर्दी नहीं चलेगी, बात कर दी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी तेनाशाइदी। मोधी तेरे राज में अंदेर ही अंदेर है नहीं पुझा करती नहीं करेगी